हेलो बच्चों, पढ़ाई वढ़ाई चल रही है, अच्छे से हैं सभी लोग? देखिए आज भौतिक विज्ञान जो है, ट्वेल्थ के भौतिक विज्ञान के चैप्टर नंबर सिक्स, ठीक है, चैप्टर नंबर सिक्स जो आपका है वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, इस चैप्टर का हम लोग क्या करेंगे, अति लघु उत्तरी प्रश्न देखेंगे। क्या देखेंगे? अति लघु उत्तरी प्रश्न आज हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है, अति लघु प्रश्न, लघु उत्तरी प्रश्न, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए, जो बच्चे जुड़े हैं, पूरी तैयारी करे हैं, ठीक है, जो अभी नए बच्चे हैं, नहीं जुड़े हैं, वो चैनल को लाइक भी कर लें, सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और बेल आइकन को ऑन कर दें, जिससे कि आने वाले जो नए क्लास के, नए लेक्चर के जो आपके लिंक है वो आपको समय पर उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, ठीक है। और जो नए बच्चे हैं, जो नहीं जुड़े एप्लीकेशन से, उनके लिए बता दें देखिए कि अभी लॉन्च हुआ है, देखिए आपका शिखर बैच 2.0 लॉन्च हुआ है, ठीक है, नया नया। इसमें आपको चैप्टर नंबर एक से पूरा तैयारी कराया जा रहा है। चैप्टर नंबर एक से अभी किसी किसी Subject का एक आध चैप्टर हुआ होगा, नहीं तो पहला चैप्टर चल रहा है, ठीक है। आपका स्टार्टिंग से पूरा तैयारी कराया जाएगा और इसका लक्ष्य है 90 प्लस का, कि अगर आप तैयारी करते हैं इसमें जुड़कर अभी से स्टार्टिंग से अच्छे से तैयारी करते हैं तो अभी से जुड़कर करेंगे तब भी आपका 90 प्लस नंबर आएगा, ठीक है, 90 प्लस का टारगेट है। इसमें आपको daily live class, doubt class, class notes, online test और स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किए जाएंगे। देखिए मतलब आपको डेली लाइव क्लास मिलेगा, डाउट क्लास अलग से दिया जाएगा, क्लास का नोट्स रहेगा और स्टडी मटेरियल अलग से अलग से मिलेंगे। मतलब आपको क्लास में जो पढ़ाया जाएगा उसका नोट्स का पीडीएफ तो मिलेगा ही, उसके साथ साथ आपको बुकलेट, जिसमें बुकलेट में आपके टॉपिक होंगे, ठीक है, डेरिवेशन होंगे और आपके एग्जाम्पल होंगे और क्वेश्चन होंगे प्रैक्टिस सेट, ठीक है, ये भी आपको अलग से दिए जाएंगे। और आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, वीकली टेस्ट, हर सप्ताह में आपका टेस्ट लिया जाएगा। सिलेबस कंप्लीट करने के बाद आपको सभी महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाएंगे, मॉडल पेपर कराए जाएंगे, गेस पेपर कराए जाएंगे और पिछले पाँच साल के पेपर भी आपको सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। मतलब एक अच्छे तरीके से पूरा सिलेबस कंप्लीट करके क्वेश्चन पेपर करा के, क्वेश्चन गेस पेपर बनाकर और मॉडल पेपर सभी आपको सॉल्व करा के समझा के एक अच्छे से तैयारी कराई जाएगी, जिससे कि आपका अच्छा नंबर आए परीक्षा में, ठीक है। इसमें देखिए जुड़ने के लिए बस आपको करना क्या है, Alpha Institute प्रो नाम का एप्लीकेशन है जो कि गूगल प्ले पे भी क्या है, अवेलेबल है, नॉर्मल नॉर्मल देख, ठीक है। मतलब आप प्ले स्टोर पर भी इसको आप, आपका अवेलेबल है, इसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। या तो अगर कोई कंफ्यूजन होता है, कुछ जानकारी चाहिए, या तो आप नहीं डाउनलोड कर पाते हैं, या तो जुड़ नहीं पा रहे हैं, तो आप ऑफिस का नंबर है देखिए नौ सौ तीस पाँच सौ सतहत्तर तेरह पचहत्तर, ये ऑफिस का नंबर है, आप इस नंबर पे भी Call करके जुड़ सकते हैं, ठीक है।
आसानी से। तो चलिए देखते हैं हम। देखिए इसमें आपको बता दें कि टोटल दस टीचर हैं, मतलब सिलेबस कंप्लीट हो, न होने का कोई चांस ही नहीं है। अच्छे तरीके से सिलेबस कंप्लीट होके उसका अच्छे से तैयारी कराने का भी पूरा गारंटी है। देखिए इसमें आपको टोटल दस टीचर हैं, जिसमें देखिए तीन मैम हैं, मैम आपको बायो पढ़ाएंगी, ठीक है, और देखिए ये सर आपको इंग्लिश पढ़ाएंगे, ठीक है, इंग्लिश। केमिस्ट्री के लिए देखिए दो टीचर हैं, ठीक है, और देखिए मैथ के लिए दो टीचर हैं, फिजिक्स के लिए भी आपके पास दो टीचर हैं, ठीक है। मतलब हर सब्जेक्ट का देख रहे हैं दो दो टीचर हैं, और ये अच्छे से आपको क्लास चलेगा, टेस्ट होगा, तैयारी कराई जाएगी, क्वेश्चन बताए जाएंगे, गेस पेपर, मॉडल पेपर और पिछले पाँच साल के पेपर भी आपको सॉल्व कराए जाएंगे, ठीक है। तो सोचिए मत, जिनको भी 2024 के बोर्ड एग्जाम में बैठना है वो बिना सोचे तुरंत क्या करें, जुड़ जाए और अच्छे से तैयारी करें, अच्छा पेपर दे और अच्छा नंबर लेकर आए, ठीक है। चलिए देखते हैं हम लोग आज का देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, देखिए शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, देखिए पहला क्या है देख लीजिए, पहला शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं आज का क्या है, ठीक है, ठीक है। चलिए देखिए, देखिए क्वेश्चन देखिए पहला क्या है, चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा लिखिए तथा इसका बीमी सूत्र लिखिए। चुंबकीय फ्लक्स का परिभाषा लिखना है और इसका बीमी सूत्र भी बताना है, ठीक है। चुंबकीय फ्लक्स का परिभाषा और इसका बीमी सूत्र बताना है। तो देखिए चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा हम पहले देख लेते हैं क्या। देखिए किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे पृष्ठ के लंबवत गुजरने वाले चुंबकीय बल रेखा की संख्या को उस पृष्ठ से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं, इसे फाई से व्यक्त करते हैं। मतलब देखिए आपका ये चुंबकीय क्षेत्र है, ठीक है, ये क्या है, चुंबकीय क्षेत्र है बी। अब इसके लंबवत देखिए हम एक क्षेत्रफल रखते रहे, ठीक है, क्षेत्रफल डी ए, ये क्या है, क्षेत्रफल है। अब इस क्षेत्रफल में से जितना चुंबकीय बल रेखा गुजरेगा उसी को हम क्या कहेंगे, चुंबकीय फ्लक्स। चुंबकीय क्षेत्र में इसके लंबवत रखे क्षेत्रफल से गुजरने वाले चुंबकीय बल रेखा के मान को क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स फाई कहते हैं, ठीक है। तो यही देखिए है ना कि किसी चुंबकीय क्षेत्र में रखे पृष्ठ के लंबवत, ये देखिए जो क्या है चुंबकीय, देखिए जो आपका ये चुंबकीय पृष्ठ है, चुंबकीय क्षेत्र है, देखिए चुंबकीय बल रेखा, इसके लंबवत ये क्षेत्रफल रखा गया है, इसके लंबवत इसमें से जितने रेखा गुजरेंगे, जितनी रेखा गुजरेंगी, देखिए रेखाओं की संख्या को क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। इसे फाई से व्यक्त करते हैं, इसे फाई से व्यक्त करते हैं। इसका मात देखिए बीमा क्या होगा, देखिए एम एल स्क्वायर टी के पावर टू और ए के पावर माइनस वन, ठीक है, ये इसका क्या हो जाएगा, बीमा हो जाएगा। तो देखिए इसका परिभाषा लिखना था और क्या लिखना था, बीमी सूत्र लिखना था।
ठीक है, इसको आप लोग नोट कर सकते हैं या तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, नोट भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हो गया, चलिए देखिए, तो ये देखिए आपका क्या था, चुंबकीय फ्लक्स की किसी चुंबकीय क्षेत्र में क्षेत्र से लंबवत रखे क्षेत्रफल से गुजरने वाले चुंबकीय बल रेखा के मान को क्या कहते हैं, चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। और इसका बीमा, ये बीमा बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, याद रखिए। बीमा को आप लोग नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, याद कर लीजिए, ये बहुत महत्वपूर्ण होता है जितने भी बीमा और मात्रक होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन क्या है, दूसरा देखिए, दूसरा देखिए क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स तथा चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का एस आई मात्रक लिखिए। पहले देखिए हमको चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक लिखना है, फिर चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक लिखना है। तो देखिए एस आई पद्धति में चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक क्या होता है, वेबर है, ठीक है, वेबर होता है। और चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक क्या होता है, वेबर प्रति मीटर स्क्वायर या टेस्ला या न्यूटन प्रति एम्पियर मीटर होता है, ठीक है। मतलब एकांक क्षेत्रफल में उपस्थित चुंबकीय फ्लक्स को क्या कहते हैं हम, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व, ठीक है। एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाले रेखा का मान देखिए, ये जैसे फाई है ना चुंबकीय फ्लक्स, इसका क्या होता है, वेबर होता है। अब इसी में हम क्या करेंगे, क्षेत्रफल से भाग दे देंगे तो ये क्या आ जाएगा, घनत्व आ जाएगा, चुंबकीय फ्लक्स घनत्व। एकांक क्षेत्रफल से गुजरने वाले चुंबकीय फ्लक्स को क्या कहते हैं, फ्लक्स घनत्व कहते हैं। इसका मात्रक क्या हो जाएगा, वेबर मीटर स्क्वायर, क्या हो जाएगा, वेबर मीटर स्क्वायर, ठीक है। इसको देखिए आप लोग ना बहुत ही तैयार कर लीजिए, ये आपका क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पहले ही बता दिए। जितने भी मात्रक होते हैं या तो बीमा होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। मात्रक या बीमा वाले क्वेश्चन क्या होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, देखिए हमारा क्या हो गया, ये चुंबकीय फ्लक्स तथा चुंबकीय फ्लक्स घनत्व का मात्रक। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण में लेंज का नियम क्या है। लेंज का नियम लिखना है, लेंज का नियम तो बहुत पूछता है, आप लोग देखे होंगे। लेंज का नियम देखिए क्या है, किसी परिपथ में प्रेरित वैद्युत वाहक बल अथवा प्रेरित धारा की दिशा सदैव ऐसी होती है कि यह उस कारण का विरोध करती है जिससे वह स्वयं उत्पन्न होती है। मतलब देखिए क्या होता है, जब किसी वैद्युत परिपथ में, ठीक है, कोई परिपथ है, ठीक है, जैसे कोई परिपथ है, अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, चुंबकीय फ्लक्स मतलब बी के मान में चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तन करेंगे, तो परिवर्तन करने से इसके बीच क्या होता है, एक वैद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है जिससे धारा क्या हो जाती है, प्रेरित हो जाती है। अब ये जो धारा की दिशा होती है, धारा की दिशा, ठीक है, धारा की दिशा ऐसी होती है कि यह इसी का विरोध करती है जिसके कारण उत्पन्न होती है। ये चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण क्या हो रही है, जब इसमें चुंबकीय बल रेखा का मान परिवर्तित हो रहा है तभी ये धारा उत्पन्न हो रही है, और ये धारा क्या करेगी, इसी का विरोध करेगी जिसके कारण उत्पन्न होती है, जिसके कारण उत्पन्न होती है उसी का क्या करती है, विरोध करती है। तो देखिए यही चीज आपका परिभाषा में लिखा है ना, देखिए कि किसी परिपथ में प्रेरित विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा, विद्युत वाहक बल या प्रेरित धारा की दिशा सदैव ऐसी होती है कि यह उसी कारण का विरोध करती है जिसके कारण यह उत्पन्न होती है। यह किसके कारण उत्पन्न होती है, चुंबकीय फ्लक्स के कारण। चुंबकीय फ्लक्स के कारण उत्पन्न होती है और उसी चुंबकीय फ्लक्स का क्या करती है, विरोध करती है। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, इसको कहते हैं लेंज का नियम। यह क्या कहलाता है हमारा, लेंज का नियम, कि यह उसी कारण का विरोध करेगी जिसके कारण कि स्वयं यह क्या होती है, उत्पन्न होती है। जिसके कारण उत्पन्न होती है उसी का क्या करती है, विरोध करती है। ठीक है, ये देखिए आपका हो गया तीसरा क्वेश्चन कि लेंज का नियम क्या है। सिंपल सा इस क्वेश्चन को ऐसे भी दे देगा कि लेंज का नियम क्या है या वैद्युत चुंबकीय प्रेरण में लेंज का नियम क्या है। ठीक है, तो ये हो गया देखिए तीसरा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन देखिए, देखते क्या है, प्रेरित धारा ज्ञात करने के लिए फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम बताइए। फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम बताना है, ठीक है, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम। तो देखिए यदि हम अपने दाहिने हाथ के अंगूठे और उसके पास की दो अंगुलियों को इस प्रकार फैलाएँ कि सभी एक दूसरे के क्या हो, लंबवत हो, ये इससे नब्बे अंश का कोण बनाए, ये इससे बनाए, ये इससे, मतलब यहाँ भी नब्बे अंश का कोण हो, यहाँ भी नब्बे अंश का कोण हो, तीनों को देखिए इस प्रकार फैलाते हैं कि तीनों एक दूसरे के क्या हो, लंबवत हो। तब कह रहा है कि तब यदि पहली अंगुली चुंबकीय क्षेत्र को व्यक्त करेगी, ये किसको व्यक्त करेगी, ये अंगुली चुंबकीय क्षेत्र को व्यक्त करेगी, ये किसको व्यक्त करेगी, चुंबकीय क्षेत्र को व्यक्त करेगी, तथा अंगूठा चालक की दिशा को, और अंगूठा किसको व्यक्त करेगा, चालक की दिशा को व्यक्त करेगा। तो ये जो आपका तीसरी अंगुली है ये क्या करेगी, ये वैद्युत धारा को प्रदर्शित करेगी। ये किसको व्यक्त करेगी, वैद्युत धारा को प्रदर्शित करेगी। देखिए ये किसको व्यक्त करेगी, ये चुंबकीय क्षेत्र, ये बी को व्यक्त करेगी, और ये किसको व्यक्त करेगा, चालक की गति को करेगा। तो ये किसको व्यक्त करेगा, ये धारा, उसमें बहने वाली धारा की दिशा को व्यक्त करेगी। ठीक है, तो प्रेरित धारा ज्ञात करने के लिए हम इसी नियम का उपयोग करते हैं, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम, कि यदि हम अपने दाहिने हाथ के अंगूठे और इसकी पास की दो अंगुलियों को इस प्रकार फैलाएँ, इस प्रकार व्यवस्थित करें कि ये तीनों एक दूसरे के लंबवत हों, ये तीनों क्या हो, एक दूसरे के लंबवत हों, तब यदि ये पहली अंगुली किसको व्यक्त करती है, ये चुंबकीय क्षेत्र को व्यक्त करती है, और ये चालक की गति को अंगूठा व्यक्त करता है, तो ये दूसरी अंगुली किसको व्यक्त करेगी, वैद्युत धारा को व्यक्त करती है।
ये क्या है, ये हमारा देखिए फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम है, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम। जैसे देखिए इसको समझने के लिए देखिए ये एक चालक तार है, ठीक है, और चालक तार देखिए इस दिशा में गति कर रहा है, ठीक है, और ये क्या है देखिए चुंबकीय क्षेत्र है। क्रॉस का मतलब नीचे की तरफ है, क्रॉस का मतलब अंदर की तरफ। तो देखिए ये किसको व्यक्त करता है, चुंबकीय क्षेत्र को। ये हमें अंदर की तरफ बोर्ड को करना है, और ये गति को तो देखिए हमें ऐसे रखना है। ये देखिए ये किसको व्यक्त करता है, अंगूठा। देखिए अंगूठा व्यक्त कर रहा है गति को, और ये अंगुली अंदर की तरफ कर रही है इसको चुंबकीय क्षेत्र। तो ये धारा की दिशा को व्यक्त करेगी, इसमें धारा क्या होगा, ऊपर की तरफ होगा। अगर यहीं पर ऐसे दे दिया जाए देखिए इस प्रकार, तो इसका मतलब ये क्या हो रहा है, ऊपर की तरफ आ रहा है। चुंबकीय क्षेत्र ये क्या है, ऊपर की तरफ है। ऊपर की तरफ रहेगा तो देखिए हम इसको ऐसे रखेंगे बाहर की तरफ, और अंगूठा की किधर रखेंगे, देखिए देखिए इसको हम रखेंगे ऐसे बाहर की तरफ, अंगूठा रखेंगे इस दिशा में, तो ये नीचे की तरफ आएगी, तो इसमें धारा क्या होगी, नीचे की तरफ बहेगी, ठीक है। तो ये धारा की दिशा ज्ञात करने के लिए ये फ्लेमिंग के क्या है, आपका दाएँ हाथ का नियम है कि यदि हम दाहिने हाथ के अंगूठे और पास की दो अंगुलियों को इस प्रकार फैलाएँ कि ये पहली अंगुली चुंबकीय क्षेत्र बी को व्यक्त करे और ये गति को व्यक्त करे अंगूठा, तो ये दूसरी अंगुली किसको व्यक्त करेगी, वैद्युत धारा की दिशा को व्यक्त करती है। ये देखिए क्या हो गया हमारा फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम हो गया। अगला देखिए क्वेश्चन क्या है, देखिए स्वप्रेरण गुणांक अथवा स्वप्रेरकत्व की परिभाषा व मात्रक लिखिए। देखिए दोनों एक ही चीज है, स्वप्रेरण गुणांक या स्वप्रेरकत्व। तो देखिए क्या होता है, किसी कुंडली का स्वप्रेरण गुणांक अथवा स्वप्रेरकत्व उस प्रेरित वैद्युत वाहक बल की संख्यात्मक मान के बराबर होता है जो कि उसी कुंडली में धारा परिवर्तन की दर एकांक होने पर उत्पन्न होता है। मतलब एक कुंडली है, ठीक है, इसमें देखिए हम क्या करेंगे, धारा परिवर्तन की दर देखिए आई बाई टी का मान एक करेंगे, ठीक है। धारा परिवर्तन की दर मतलब एक सेकेंड में एक एम्पियर धारा परिवर्तित हो रहा है, तो इसमें जो विद्युत वाहक बल ई उत्पन्न होगा यही क्या होगा, स्वप्रेरण गुणांक कहलाएगा। मतलब इस कुंडली में एक एम्पियर की धारा परिवर्तन करने से जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा वही क्या कहलाएगा, हमारा स्वप्रेरण गुणांक कहलाएगा। उसे हम क्या कहते हैं, स्वप्रेरण गुणांक। और इसका मात्रक क्या होता है, देखिए हेनरी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए इसका मात्रक क्या होता है, हेनरी। स्वप्रेरण गुणांक का मात्रक क्या हो जाएगा, हेनरी हो जाएगा। कितना, हेनरी, ठीक है। क्लियर है ये सभी को क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। देखिए अन्योन्य प्रेरण गुणांक की परिभाषा दीजिए तथा एक व्यवहारिक उदाहरण भी दीजिए।
अन्योन्य प्रेरण गुणांक क्या होता है उसका परिभाषा बताना है और इसका एक उदाहरण भी देना है। व्यवहारिक उदाहरण मतलब जो कि हमारे दैनिक जीवन में कहीं ना कहीं उपयोग होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? व्यवहारिक उदाहरण कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? व्यवहारिक उदाहरण। तो देखिए पहले तो हम परिभाषा दे देते हैं। किन्हीं दो कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरण गुणांक अथवा अन्योन्य प्रेरकत्व संख्यात्मक रूप से किसी एक कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स ग्रंथिकाओं की संख्या के बराबर होता है, जबकि दूसरी कुंडली में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही हो। देखिए ये था, देखिए जब एक कुंडली है इसी में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तब विद्युत वाहक बल को क्या कहते हैं? विद्युत वाहक बल क्या कहलाती है? जब एक कुंडली में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो इसी कुंडली में जो विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा उसे हम क्या कहते हैं? स्वप्रेरण गुणांक। उसे हम क्या कहेंगे? स्वप्रेरण गुणांक। लेकिन यहाँ पे अन्योन्य प्रेरण गुणांक क्या होता है कि जब एक कुंडली में एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो उसके कारण जो दूसरी कुंडली में क्या होता है, फ्लक्स ग्रंथिकाओं की संख्या में जो परिवर्तन होता है, उसमें क्या था, एक कुंडली में धारा प्रवाहित हो रही है और उसी में उत्पन्न हो रहा है विद्युत वाहक बल। यहाँ पर क्या है, एक कुंडली में धारा प्रवाहित होगी और परिवर्तन किसमें होगा, दूसरी कुंडली में होगा। तो एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होने पर जितना क्या होगा, परिवर्तन होगा दूसरी कुंडली में, उसको हम क्या कहेंगे, अन्योन्य प्रेरकत्व कहेंगे। क्या कहेंगे, अन्योन्य प्रेरकत्व। बस देखिए अंतर केवल एक एक शब्द याद रखिए, कंफर्म रहेगा आपका। स्वप्रेरण में क्या होगा, स्व मतलब स्वयं में, स्व कब लगता है, स्वयं के लिए। तो जब एक कुंडली में क्या होता है, धारा परिवर्तन होता है और उसी में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, स्वप्रेरण। और अन्योन्य प्रेरण क्या होता है कि जब एक कुंडली में धारा परिवर्तन होता है और दूसरे में क्या होता है, विद्युत वाहक बल में परिवर्तन होता है, तो इसे हम क्या कहते हैं, अन्योन्य प्रेरण। ठीक है, और इसका एक व्यवहारिक उदाहरण देना है। व्यवहारिक मतलब जो दैनिक जीवन में उपयोग हो। तो व्यवहारिक उदाहरण देखिए क्या है, ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर में देखिए क्या होता है, ट्रांसफार्मर में देखिए ऐसे होता है, देखिए दो कुंडली होती है, ये प्राथमिक कुंडली और एक ये सेकेंडरी। इसमें देखिए हम परिवर्तन करते हैं धारक मान में, तो इसके प्रेरण से इसमें भी क्या हो जाता है, धारा उत्पन्न हो जाती है, परिवर्तन हो जाता है। मतलब ये एक कुंडली में परिवर्तन कर रहे हैं तो दूसरे में भी परिवर्तन हो जा रहा है। तो ये किसका उदाहरण है, अन्योन्य प्रेरण का। ट्रांसफार्मर में दो कुंडली होती है, प्राथमिक और द्वितीयक, एक में परिवर्तन करेंगे दूसरे में भी क्या होगा, उत्पन्न हो जाएगा विद्युत वाहक बल। तो ये क्या है, अन्योन्य आपका प्रेरण है। ठीक है, ट्रांसफार्मर। तो ये हो गया देखिए हमारा कि अन्योन्य प्रेरण का परिभाषा दीजिए और इसका एक व्यवहारिक उदाहरण, मतलब व्यवहार में इसके एक उदाहरण भी दीजिए। ठीक है, अगला देखिए क्या है, भंवर धाराएँ क्या होती हैं? भंवर धारा क्या होती है? भंवर धारा किसे कहते हैं? तो देखिए भंवर धाराएँ क्या होती हैं, देखिए यदि किसी धातु की मोटी प्लेट को चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील किया जाए तो प्लेट से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित धारा को भंवर धारा कहते हैं। देखिए ये देखिए ये क्या है, देखिए हमारा ये देखिए चुंबकीय क्षेत्र है, क्या है? चुंबकीय क्षेत्र भी। जब किसी धातु की चालक प्लेट को हम क्या करेंगे, इसमें गति कराएँगे, ठीक है, इसमें गति कराएँगे तो इसमें आने से इसमें जो है चुंबकीय फ्लक्स का मान क्या होगा, परिवर्तित होगा, जिससे इसमें एक धारा प्रेरित हो जाती जो चक्कर की तरह घूमती रहती है। जो जैसे समुद्र में भंवर उत्पन्न होता है ना, घूमता है, उसी प्रकार इस इसमें जो धारा इसमें आने से जो धारा निकलेगा वो इसी में घूमता रहता है, भंवर की तरह घूमता रहता है, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, भंवर धारा कहते हैं। ठीक है, ये क्या होता है, भंवर धारा। मतलब जब किसी धातु की मोटी प्लेट को चुंबकीय क्षेत्र में गति कराया जाता है तो इस प्लेट से देखिए पहले कुछ कम रेखा जाएगा, फिर अंदर जाएगा तो ज़्यादा रेखा जाएगा, तो मतलब चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है जिससे एक धारा प्रेरित हो जाती है। इसे क्या कहते हैं, भंवर धारा कहते हैं। इस धारा को क्या कहेंगे, भंवर धारा कहते हैं। कोई कंफ्यूजन नहीं है, ये सबको क्लियर है, भंवर धारा सबको क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं। और आगे बढ़ने से पहले जितने लोग जुड़े हैं देखिए सभी लोग एक बार लाइक कर लीजिए भाई वीडियो को। लाइक नहीं करते हैं आप लोग, बस पढ़ के चले जाते हैं। लाइक तो सभी लोग कर दिया करिए, एक बार सभी लोग जल्दी से लाइक करिए, शेयर कीजिए, जो सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब भी करें। तब तक हम नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए अगला देखिए क्या है, एक छल्ले से गुजरने वाली चुंबकीय फ्लक्स का मान फाई वन से फाई टू एक समान दर से टी समय में बढ़ाया जाता है। यदि छल्ले का प्रतिरोध आर हो तो छल्ले की प्रेरित धारा का मान ज्ञात कीजिए। देखिए प्रतिरोध आर दे दिया है, चुंबकीय फ्लक्स फाई वन से फाई टू परिवर्तित होता है कितने समय में, टी समय में। तो प्रेरित विद्युत वाहक बल देखिए ई बराबर क्या होता है, D phi upon D T. D phi का मान क्या हो जाएगा, डी फाई मतलब क्या होता है परिवर्तन, तो phi two minus phi phi one, यहाँ पे देखिए फाई वन आ जाएगा अपान टी, तो phi one minus phi two, यहाँ पे देखिए माइनस लगा है तो ये फाई वन पहले आ जाएगा, फाई टू बाद में चला जाएगा, तो ये हो गया हमारा परिभाषा, ठीक है। और धारा पूछा है देखिए, तो धारा क्या होता है देखिए विद्युत वाहक बल जो आया है इसी में देखिए आर से भाग दे देंगे, आर यहीं पे क्या हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा, ठीक है।
हो गया, कंफर्म है, ये क्लियर है, इसमें तो किसी को कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए। देखिए विद्युत वाहक बल क्या होता है, D phi upon D T, D phi upon D T है, क्योंकि ये विद्युत वाहक बल देखिए इसी के कारण उत्पन्न होता है, परिवर्तन के कारण चुंबकीय फ्लक्स से, तो माइनस लगा इसी का विरोध करता है। अब इसमें phi two minus phi one रहेगा, बाहर माइनस लगा है तो फाइव वन पहले आ जाएगा, फाइव टू बाद में हो जाएगा। हो गया, ये क्लियर है। आगे चलिए देखते हैं, अगला देखिए क्या है, स्वप्रेरण का अर्थ समझाइए तथा स्वप्रेरण गुणांक का बीमी सूत्र लिखिए। अब मतलब स्वप्रेरण का अर्थ बताना है कि किसे कहते हैं, स्वप्रेरण क्या होता है, फिर इसका हमें क्या करना है, बीमी सूत्र लिखना है स्वप्रेरण गुणांक का। तो देखिए किसी कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होने से उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का उत्पन्न होना क्या कहलाता है, स्वप्रेरण कहलाता है। ठीक है, जब देखिए किसी एक कुंडली के चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है और फिर उसी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है तो क्या कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं। और यदि दूसरे एक कुंडली में परिवर्तन होगा और दूसरे में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा तो उसे हम क्या कहते हैं, अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, किसी कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन होने से उसी कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल तथा धारा उत्पन्न होने की घटना को क्या कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं। और स्वप्रेरण गुणांक का देखिए मात्रक जो आपका ये है, देखिए बीमी सूत्र क्या है, एम एल स्क्वायर टी के पावर माइनस टू ए के पावर माइनस टू। ये आप लोग याद कर लेंगे, इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। ठीक है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्लियर है सभी को ये? चलिए आगे देखते हैं। देखिए आप लोग देखिए नोट भी कर सकते हैं साथ साथ, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए स्वप्रेरण एवं अन्योन्य प्रेरण के बीच अंतर स्पष्ट कीजिए। स्वप्रेरण एवं अन्योन्य प्रेरण के बीच अंतर स्पष्ट करना, देखिए अभी हो जाएगा पूरा क्लियर। देखिए स्वप्रेरण और अन्योन्य प्रेरण, देखिए स्वप्रेरण में देखिए क्या है, किसी कुंडली में प्रवाहित धारा में देखिए थोड़ा सा ये मिस्टेक हो गया, देखिए ये ठीक है। देखिए किसी कुंडली में प्रवाहित धारा में परिवर्तन करने से उसी कुंडली में वैद्युत वाहक बल प्रेरित होता है, तो इसे क्या कहते हैं, स्वप्रेरण कहते हैं। इसमें क्या होता है, देखिए किसी कुंडली में प्रवाहित धारा में परिवर्तन करेंगे तो उसी कुंडली में विद्युत वाहक बल क्या हो जाता है, उत्पन्न हो जाता है। विद्युत वाहक बल उसी कुंडली में होता है। लेकिन इसमें क्या है, किसी कुंडली के धारा के मान में परिवर्तन करने से करने से समीप रखी अन्य कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। मतलब जब जिसमें धारा का क्या करेंगे, परिवर्तन करेंगे, उसी कुंडली में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा तो स्वप्रेरण कहलाएगा, स्वप्रेरण। ठीक है, ये देखिए देखिए हम्म देखिए, स्वप्रेरण, ठीक है, स्वप्रेरण हो गया, अन्योन प्रेरण। बस अंतर देखिए, एक चीज बस दिमाग में बैठाना अपनी, एक बस पॉइंट कि स्वप्रेरण में क्या होता है, जिसमें धारा का मान परिवर्तित करेंगे उसी में विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। अन्योन प्रेरण में क्या होता है, जिसमें हम धारा का मान में परिवर्तन करेंगे उसके दूसरे कुंडली में क्या होगा, विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। बस यही है अंतर, ठीक है। अब देखिए, किन्हीं दो कुंडलियों के बीच अन्योन प्रेरण गुणांक अथवा अन्योन प्रेरकत्व संख्यात्मक रूप से किसी एक कुंडली में चुंबकीय फ्लक्स ग्रंथिताओं की संख्या में परिवर्तन के बराबर होता है, जबकि दूसरी कुंडली में एक एम्पियर की धारा परिवर्तित हो। मतलब देखिए, जब एक कुंडली में एक एम्पियर की धारा परिवर्तन करेंगे तो उससे दूसरी कुंडली में जितना चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है वही क्या कहलाता है, अन्योन प्रेरण गुणांक कहलाता है। जितना परिवर्तन होता है वही क्या कहलाता है, अन्योन प्रेरण गुणांक। इसका उदाहरण देखिए क्या है, ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर इसका उदाहरण है, सिंपल सा, ठीक है। अगला देखिए, भंवर धाराओं से आप क्या समझते हैं, इनमें क्या हानियां होती हैं, किसी ट्रांसफार्मर की क्रोड को इनसे उत्पन्न होने वाले किस प्रकार, इनमें होने वाले किस प्रकार से रोका जा सकता है। देखिए, पहले तो हमको इस क्वेश्चन में बताना है कि भंवर धारा से आप क्या समझते हैं, फिर इसके क्या-क्या हानियां हैं, फिर किसी ट्रांसफार्मर की क्रोड में इनको उत्पन्न होने से कैसे रोका जा सकता है। तो पहले देखिए भंवर धारा है, यदि ये हम अभी पढ़ लिए, यदि किसी मोटी प्लेट को, धातु की मोटी प्लेट को चुंबकीय क्षेत्र में गति कराया जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र के तो इस प्लेट से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, जिससे धारा प्रेरित हो जाती है। इस धारा को क्या कहते हैं, भंवर धारा। मतलब किसी धातु की प्लेट में चुंबकीय क्षेत्र के परिवर्तन से, चुंबकीय फ्लक्स के परिवर्तन से जो धारा उत्पन्न होती है उसे क्या कहते हैं, भंवर धारा। भंवर धारा का देखिए हानियां क्या है, डायनामो तथा मोटर की आर्मेचर कुंडलियों की क्रोड में, ट्रांसफार्मर में, फ्रेम में भंवर धारा की उत्पत्ति द्वारा ऊर्जा उष्मा के रूप में बदल जाता है। मतलब जहां पर भंवर धारा उत्पन्न होगा वहां पे ऊर्जा उष्मा के रूप में बाहर निकल जाएगा। इसलिए देखते हैं मोटर ज्यादा चलता है डायनामो तो गर्म हो जाता है, क्योंकि वो पूरा कार्य नहीं करता है, जितना ऊर्जा देते हैं पूरा कार्य नहीं करता है ना। ऊर्जा हम देते हैं, कुछ ऊर्जा क्या होता है, ऊर्जा उस उष्मा के रूप में बाहर निकल जाता है, ह्रास हो जाता है। और ये किसके कारण होता है, भंवर धारा के कारण। वह धारा उसी में घूमती रहेगी, घूमती रहेगी, कोई कार्य नहीं करेगी, लेकिन घूमते घूमते ऊर्जा अपना नष्ट कर देती है।
अब देखिए ट्रांसफार्मर की क्रोध में भंवर धारा को कैसे रोक सकते हैं, कैसे रोका जा सकता है। देखिए देखिए भंवर धाराओं के ह्रास को कम करने के लिए ट्रांसफार्मर की क्रोड को पतले पतले देखिए कई पतली पतली पट्टियों के रूप में बार्निश करके जोड़ देते हैं। देखते हैं ट्रांसफार्मर में पतली पतली ऐसे देखिए पट्टियाँ होती हैं, देखिए होंगे तो देखिए ऐसे ऐसी होती हैं पतली पतली पट्टियाँ एक के ऊपर एक एक रख के, फिर इसी पे क्या होता है लपेट करके क्रोड बनाया जाता है, तार लपेट कर। तो इसी प्रकार रहता है। तो मतलब उसमें पतली पतली पट्टियाँ रहती हैं, जब पट्टियाँ पतली रहेंगी तो भंवर धारा का आकार कम रहेगा, मतलब भंवर धारा सही से उत्पन्न नहीं होगा तो ऊर्जा की हानि नहीं होगी। अब मोटी पट्टी रहेगी तो उसमें भंवर धारा दूर तक घूमेगा, अब पतला पतला पट्टी रहेगा तो भंवर धारा कम उत्पन्न होगा, ठीक है। अगला देखिए, विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधी फैराडे के नियम लिखिए। एक परिनालिका के स्वप्रेरण गुणांक का सूत्र प्राप्त कीजिए। पहले तो देखिए हमको फैराडे का क्या लिखना है, नियम लिखना है, और ये देखिए जो सूत्र प्राप्त कीजिए ये आपको अभी नहीं करना है, ठीक है, केवल यही तक आपको आपको लिखना है, ठीक है। अभी आपको शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन करना है तो लॉन्ग वाला नहीं करेंगे अभी, लॉन्ग वाला बाद में कराया जाएगा या तो करा दिया गया होगा, ठीक है। तो देखिए प्रथम नियम क्या है, देखिए चुंबकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का नियम लिखना है तो फैराडे के दो नियम थे, कितने नियम थे, दो नियम। प्रथम नियम देखिए क्या है, किसी कुंडली से बद्ध प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर के ऋणात्मक दर के बराबर होता है। देखिए पहला नियम यह था कि चुंबकीय फ्लक्स जो होता है ये चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन के जो आपका विद्युत वाहक बल है, चुंबकीय फ्लक्स परिवर्तन के क्या होता है, ऋणात्मक दर के समानुपाती होता है, मतलब ऋणात्मक मान के बराबर होता है इसके माइनस के मान के। चुंबकीय फ्लक्स में जितना परिवर्तन होगा उसके ऋणात्मक दर के क्या होता है, बराबर होता है विद्युत वाहक बल। ये आपका प्रथम नियम हो गया, ठीक है। और यही देना ही था हमको, केवल चुंबकीय प्रेरण संबंधी फैराडे का नियम, ये एक ही नियम देना था, ठीक है। तो ये देखिए आपके इंपॉर्टेंट जितने भी आपके थे सब्जेक्टिव क्वेश्चन थे, वो भी कैसे क्वेश्चन थे, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन थे, ठीक है। और हम लोग नेक्स्ट क्लास में लेकर आएँगे आप लोगों के लिए लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, दीर्घ उत्तरी प्रश्न लेकर आएँगे, ठीक है। उसके बाद न्यूमेरिकल। तो आप सभी लोग जितने भी लोग अभी लाइक नहीं किए हैं लाइक कर लीजिए, चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। देखिए आप लोग रिस्पांस अच्छा देंगे तो आपको कंटिन्यू क्लास आपको मिलता रहेगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का, वो भी हर चैप्टर का, हर सब्जेक्ट का। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए सभी को बाय। तैयारी अच्छे से करिए और अच्छे से नंबर लाइएगा, ठीक है।